नमस्कार, मैं सुरंजना, आप देख रहे हैं ek news24। बीते मंगलवार को जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन द्वारा इस्तीफा देने के बाद राजनीति में हलचल मची हुई है। आपको बता दें, नीतीश मांझी की इस टूट के बाद bjp ने दिल्ली में एक बैठक बुलाई है। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले आखिर कौन सा बड़ा खेल होने वाला है, आइए जानते हैं खबर विस्तार से। bihar की सियासत में उठापटक का दौर जारी है। राज्य में लगातार पिछले कुछ दिनों से महागठबंधन में सहयोगी छोटी पार्टियां अलग राग अलाप रही हैं। यही वजह है कि बीते कल नीतीश कैबिनेट में शामिल मंत्री संतोष सुमन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इसी कड़ी में अब जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है, उसके मुताबिक इस उठापटक के बीच दिल्ली में bihar भाजपा के वरीय पदाधिकारियों की बैठक बुलाई गई है। दरअसल भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष japanada और राष्ट्रीय महामंत्री बीएल संतोष ने bihar भाजपा की बैठक बुलाई है। यह बैठक दिल्ली में होने वाली है। इस बैठक को लेकर यह चर्चा है कि पटना में आगामी 23 तारीख को विपक्षी दलों की होने वाली बैठक को लेकर भाजपा का क्या रणनीति होगी, इस पर निर्णय लिया जाएगा। इसके साथ ही लोकसभा चुनाव से पहले मांझी की पार्टी को लेकर क्या रुख अपनाना है, इस पर भी चर्चा होगी। बताया जा रहा है कि दिल्ली में होने वाली भाजपा बैठक में भाजपा के प्रदेश प्रभारी व राष्ट्रीय महामंत्री विनोद तावड़े, प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, bihar भाजपा विधानमंडल दल के नेता विजय सिन्हा, केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह, अश्विनी चौबे, नित्यानंद राय के अलावा पूर्व मंत्री मंगल पांडे, प्रदेश संगठन महामंत्री भीखू भाई दलसानिया, क्षेत्रीय संगठन महामंत्री नागेंद्र नाथ और bihar के सह प्रभारी सुनील भाई ओझा, पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी, तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी के शामिल होने की संभावना है। इधर nitishkumar और जीतन राम मांझी के बीच दरार के बाद इस बैठक के सियासी मायने बदल गए हैं। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष मांझी के नीतीश कैबिनेट से इस्तीफे को राजनीतिक जानकार भाजपा की दूरगामी रणनीति का हिस्सा बता रहे हैं। एक बार फिर से आपको बता दें, bihar की सियासत में उठापटक का दौर जारी है। राज्य में लगातार पिछले कुछ दिनों से महागठबंधन में सहयोगी छोटी पार्टियां अलग राग अलाप रही है। यही वजह है कि बीते कल नीतीश कैबिनेट में शामिल मंत्री संतोष सुमन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इसी कड़ी में अब जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है, उसके मुताबिक इस उठापटक के बीच दिल्ली में bihar भाजपा के वरीय पदाधिकारियों की बैठक बुलाई गई है। तो सुना आपने कि भाजपा की इस बैठक में 23 जून को होने वाली विपक्षी पार्टियों की बैठक को लेकर भाजपा की क्या रणनीति होगी, इस पर चर्चा हो सकती है। साथ ही हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा पार्टी को एनडीए में शामिल करने पर भी विचार किया जा सकता है।
फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। ऐसे तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए देखते रहें ek news24 और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को फॉलो करें और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।